सल्मान एक टीनेजरी थे जब उनको अपने गुड़ लोक्स और ग्रेट फिजीक की बदावलत मौइलिंग आफर्स मिलने लगे थे बॉन इन फिल्मी फैमिली, he was destined to become an actor पर डैड सलीम को लगता था, सल्लू स्टार मटीरियल नहीं है and he can't become a hero और यही सोच कर उन्होंने सल्मान को डिरेक्टर शशीलाल नायर को असिस्ट करने भेज दिया जो उस वक्त जैकी श्रॉफ को लेकर फिल्म फलक बना रहे थे फलक की टीम में रहकर सल्मान ने फिल्म मेकिंग की निटी ग्रिटी सीखनी शुरू की पर अपना पॉर्टफोलियो लेकर प्रोडूसर्स के ओफिस के चक्कर लगाने भी नहीं छोडे अपनी धुन के पक्के सल्मान को उनका फिर्स ब्रेक्ट मिला एक लो बजट सास बहू ड्रामा बीवी हो तो ऐसी में पर इससे पहले कि वो मूवी रिलीज हो पाती सल्लू hit the jackpot by signing the lead role in सूरज बढ़ जात्याज मैने प्यार किया मैने प्यार किया became a massive hit one of the milestones in Indian cinema and Salman became a star overnight इस film से ही उन्होंने नह सिर्फ अपने तैलंट का लोहा मनवाया बल्कि अपने style का भी जल्वा दिखाया मैने प्यार किया मैंने प्यार किया मैंने प्यार किया मैंने प्यार किया में उन्की friends cap और leather jacket का craze youngsters के सरचड़ कर बोल रहा था और Salman बन गए filmmakers की first choice पर उन्हें कोई जल्दी नहीं थी इस second movie बागी रिलीज़ एक्सक्राइब प्यार किया and went on to become another super hit in Indian film industry it happens like once in like a decade that there comes an actor who is just himself in each film and people love him for that इसके बाद 1991 में आई एक के बाद एक Salman की हर movie ने उनकी lover boy image को और strong बनाया सनम बेवफा, लव और साजन सल्मान was getting stronger as an actor with every film ये सारी movies अपने वक्त की बड़ी musical hits थी जिनके songs आज भी लोगों के जहन में ताजा हैं सल्मान के गानों को बेहत खुबसूरत तरीके से गाया सिंगर S.P. बाला सुब्रमन्यम ने जो आने वाले कई सालों तक बने रहे चॉकलेट फेस्ट सल्मान की ओन स्क्रीन आवाज देखा है तहले बार जानम की आखों में प्यार जानम की आवाज प्यार